बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। मैं हूँ इज़मा, आप देख रहे हैं ezmafoodsecret। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ टिंडे की न्यू स्टाइल की रेसिपी। जो लोग टिंडे नहीं खाते हैं वो भी शौक़ से टिंडे खाएंगे। आज हम टिंडे को बिल्कुल कोफ्ते के तरीके से बनाएंगे, बिल्कुल मज़े के बनते हैं tinda ke kofte। सबसे पहले हम टिंडे के छिलके उतार लेंगे। तमाम टिंडे को हम इसी तरीके से छील लेंगे और एक कद्दूकश लेंगे, टिंडे को कद्दूकश कर लेंगे। तमाम टिंडे को हम इस तरीके से कद्दूकश कर लेंगे। हमें ये मोटे वाले साइज़ से कद्दूकश करना है, बारीक हमें टिंडों को ज़्यादा कद्दूकश नहीं करना है ताकि खाने में टिंडे का फ्लेवर आए। मैं आपको पानी निचोड़ने के दो तरीके बताऊंगी। हाथ में टिंडे को लेंगे, इस तरीके से भी पानी निचोड़ लेंगे और सबसे इजी तरीका बताऊंगी। आप चाहें तो आप हाथ से भी इस तरीके से कर सकते हैं या फिर आप कपड़े से भी कर सकते हैं। ये दोनों ही तरीके आसान हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरी रेसिपी को शेयर करें। मेरे चैनल पे बहुत ही मज़े मज़े की रेसिपी है, आप जाके विज़िट करें। हम एक कपड़ा लेंगे साफ़ सुथरा, इसके अंदर हम तमाम टिंडों को ऐड कर देंगे और इस तरीके से इसका पानी निचोड़ लेंगे। बर्तन को हम साइड में कर देंगे। अब इस तरीके से हम टिंडे के तमाम पानी निचोड़ देंगे। टिंडे का अच्छे तरीके से पानी निचोड़ लेना है ताकि बनाते वक्त कोफ्ते टूटे नहीं। तमाम टिंडों का अच्छे से पानी इस तरीके से निचोड़ लेंगे। पानी को हमने अच्छे तरीके से निचोड़ लिया है। अब टिंडे को हम तसले पे रखेंगे। अब इसको हाथों की मदद से फैला लेंगे। अब इसके अंदर हम एक स्मॉल साइज़ की प्याज ली है जिसको मैंने बारीक बारीक काट ली है। प्याज को बारीक बारीक काटना है, प्याज को हमें ज़्यादा मोटा नहीं काटना है। हरी मिर्च लेंगे तीन से चार, हरी मिर्च को भी बारीक बारीक काटना है। आज हम इसके अंदर बिल्कुल टिंडों को न्यू स्टाइल से बनाएंगे, खाने वाले भी आपकी तारीफ़ करेंगे। ये रेसिपी बहुत ही मज़े की बनती है। तीन से चार हरी मिर्च लिए जिसको मैंने बारीक बारीक काट लिया। अब इसके अंदर मसाले ऐड करेंगे। वन टीस्पून लाल मिर्च ऐड करेंगे, वन टीस्पून हल्दी ऐड करेंगे, वन टीस्पून नमक ऐड करेंगे, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे, एक खाने का चमचा अदरक लहसुन का पेस्ट। इन तमाम मसालों को टिंडों में अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।
अब इसके अंदर हम बेसन ऐड करेंगे। बेसन को पहले मैं तीन टेबल स्पून ऐड करूँगी और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी। इसके अच्छे से बाइंडिंग करनी है हमें। अगर हमें ऐसा लगे कि बेसन कम है तो इसके अंदर हम दोबारा से बेसन ऐड करेंगे। बेसन को हमें ज़्यादा ऐड नहीं करना है। मैंने इसके अंदर चार टेबल स्पून बेसन ऐड करा है। ऐसा ना हो कि बेसन ही का फ्लेवर आए। इस तरीके से हम कोफ्ते को गोल गोल बना लेंगे। इस तरीके से तमाम कोफ्ते को हम इस शेप का बना लेंगे। अब इसको हम सेट करने के लिए फ्रिज में तीन से चार मिनट के लिए रख देंगे। एक कढ़ाई लेंगे, इसके अंदर ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल हमें थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करना है ताकि कोफ्ते को अच्छे से फ्राई करना है। ऑयल गर्म हो तो इसके अंदर कोफ्ते ऐड करेंगे। चार से पाँच मिनट मैंने इसको फ्रिज में रखा था ताकि सेट हो जाए। कोफ्तों को हम एक एक करके ऐड करेंगे और हमें इसको लो फ्लेम पर पकाना है। हमें ज़्यादा मीडियम हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है और इसको हमें एहतियात से हिलाना है ताकि ये टूटे नहीं। अब इसको हम लाइट ब्राउन कलर देंगे। माशाल्लाह इस रेसिपी बहुत ही मज़े की और अच्छी बनती है, आप इसको ज़रूर ट्राई करें।
कुछ बता रहा हूँ उठा के।
अब मैंने इसमें लाइट ब्राउन कलर आ गया है, हम इसको निकाल लेते हैं। आप चाहें तो आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं। ये रेसिपी ऐसे भी बहुत ही मज़े की लगती है, टमाटो केचप के साथ या फिर चटनी के साथ। इस तरीके से तमाम कोफ्तों को हम निकाल लेंगे। ऑयल को मैंने कम कर लिया है। इसके अंदर टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अदरक लहसुन के पेस्ट को हमें तकरीबन दस सेकंड तक पकाना है। एक मीडियम साइज़ की प्याज ली है जिसका मैंने पेस्ट बना लिया है। प्याज ऐड करेंगे। प्याज को तकरीबन एक मिनट तक पकाएंगे मीडियम हाई फ्लेम पर। पाँच लौंगे लेंगे, दो बड़ी इलायची लेंगे, एक तेज़ पत्ता लेंगे, छः से सात काली मिर्च, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा। इन मसाले डालने से कोफ्ते में बहुत ही मज़े का फ्लेवर आता है और मसाला भी बहुत ही मज़े का बनता है। ये रेसिपी बहुत ही मज़े की बनती है। इन तमाम मसालों को हमें तकरीबन एक से दो मिनट तक मीडियम हाई फ्लेम पर पकाना है। अब इसके अंदर मसाले ऐड करेंगे। टू टेबल स्पून पिसा हुआ धनिया ऐड करेंगे, वन टीस्पून हल्दी ऐड करेंगे, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर।
वन टीस्पून नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने जायके के मुताबिक भी ऐड कर सकते हैं। अब इसके अंदर हम पानी ऐड करेंगे ताकि मसाले के अच्छे से भुनाई हो। और पानी को हम पहले तीन टेबल स्पून ऐड करेंगे। मीडियम हाई फ्लेम पर इसको कुक करेंगे। हमें इसके अंदर पानी थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है ताकि मसाले के अच्छे से भुनाई हो जाए। एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है जिसका मैंने पेस्ट बना लिया है, टमाटर ऐड करेंगे। मसालों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। फोर टेबल स्पून मैंने दही ली है, इसके अंदर दही ऐड करेंगे और इसको हम मीडियम हाई फ्लेम पर रख देंगे। मैंने दही को पहले नहीं चलाया था, इस तरीके से आपकी दही फटती नहीं है और मसाले के अच्छे तरीके से भुनाई हो गई है। हम इसके अंदर वन टेबल स्पून कुटी मिर्च ऐड करेंगे। मसाले ने तेल भी छोड़ छोटा है। अब जो हमने टिंडे का पानी अलग करा तो ऐड करेंगे। आप चाहें तो टिंडे का पानी ऐड करें, पर टिंडे का पानी ऐड करने से रेसिपी में जायका बहुत ही मज़े का आता है। अब इसके हमने अच्छे से दो से तीन मिनट तक भुनाई करी है, मसाले को अच्छे से खुश्क कर लिया है और मसाला तेल भी छोड़ चुका है। अब इसके अंदर हम पानी ऐड करेंगे। पानी को मैं दो गिलास पानी ऐड करा है मैंने। अब इसके अंदर हम कोफ्ते को ऐड करेंगे। आप चाहें तो ग्रेवी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक भी रख सकते हैं, ज़्यादा या कम, आपको जैसा मर्ज़ी है वैसा रखें। अब इसको हम चलाएंगे नहीं, वरना कोफ्ते टूट जाएंगे। इसको कवर करके पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर रख देंगे। अब इसको हम मज़ीद खूबसूरत बनाने के लिए इसके अंदर हरा धनिया डालेंगे। कोफ्ते के अंदर हरा धनिया डालने से रेसिपी बहुत ही मज़े की बनती है और खुशबू भी बहुत ही अच्छा आता है। ये तो कोफ्ते की जान होती है। अब हम इस तरीके से इसको मिक्स करेंगे और अब इसको हम डिश आउट करते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को शेयर करें, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। मेरे चैनल पे बहुत ही मज़े मज़े की रेसिपी है, जाके उनको विज़िट करें। और नेक्स्ट वीडियो के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। आपको हम अगली वीडियो में मिलते हैं बहुत ही मज़े की रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखना।